बीजेपी में शामिल होने के बाद खुश्बु सुंदर ने गांधी वाडरा परिवार पर ताबर तूड हमले शुरू कर दिये कॉंग्रेस अध्यक्षा सोनिया गांधी को भेजे अपने स्तीफे में उन्होंने बिना नाम लिये पार्टी के बड़े नेताओं पर गम भीर आरुप लगाए थे उन्होंने कहा था कि पार्टी में बड़े पदों पर कुछ ऐसे लोग बैठे हैं जिनका जमीनी हकिकत से कोई जुडाव नहीं है वे आदेश दे रहे हैं मेरे जैसे लोगों को जो पार्टी के लिए काम करना चाहते हैं पीछे धकेल रहे हैं और रोक रहे हैं खुश्बू सुंदर ने कहा गांधी परिवार को खुद बनाए गए बुलबुले से बाहर आना होगा जब तक वे बुलबुला नहीं पोड़ेंगे तब तक हारते रहेंगे इस स्थिति में कॉंग्रेस खुद को विपक्ष में भी नहीं पाएगी वे एक जूठी उम्मीद में जी रहे हैं भारतिय फिल्मों की अभिनेतरी खुश्बू 2014 में कॉंग्रेस में शामिल होने से पहले द्रमुक में थी कॉंग्रेस सूतरों का दावा है कि 2019 के लोग सबाचुनौ में टिकेट नहीं मिलने के बाद से वे नाराज चल रही थी खुश्बू सुंदर ने आरूप लगाया कि कॉंग्रेस ये नहीं बताना चाहती कि लोग पार्टी छोड़ कर क्यों जा रही है सुंदर ने कहा कि कॉंग्रेस अध्यक्षा सूनिया गांधी को लेके पत्र से साफ है कि पार्टी छोड़ने के लिए कौन जिम्मदार है मेरा पत्र पढ़ने वारे लोगों को पता चल जाएगा कि मैं किस की बात कर रही हूँ आला कमान को पता चल जाएगा उन्होंने कहा पार्टी छोड़ने का कारण राजनितिक था और वे किसी नेता का नाम नहीं लेगी क्योंकि कीचड उच्छालने की कोशिश नहीं करना चाहती उन्होंने सवाल उठाया कि आखिर क्यों कांग्रिस का हिस्सा रहे लोग पार्टी छोड़ रहे हैं वे सिर्फ या रूप लगाना चाहते हैं कि हम अफसरवादी हैं वे आत्मरे डिक्षन नहीं करना चाहते हैं पार्टी के भीतर कहीं ना कहीं कुछ गलत हो रहा है खुश्बू ने कहा कि कॉंग्रेस मानसिक तोर पर कमजोर है उसे एक समस्दार महिला की जरुत नहीं थी वहीं कॉंग्रेस ने कहा कि खुश्बू सुंदर के जाने से तमिलाडु विधान सवा चुनाओ में पार्टी के प्रदर्शन पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा खुश्बू ने कहा कि मैं कॉंग्रेस के प्रतिवफादार थी लेकिन कॉंग्रेस में किसी बुद्धिमान महिला की जगह नहीं है कहना कि वे मुझे किवल एक एक्ट्रस के रूप में देखते हैं कॉंग्रेस की ओची मानसिक्ता को दर्शाता है इस पार्टी में सच बोलने की आसादिन नहीं है The Report, News of India